Shark tank TV के उन फेमस रियलिटी शोज में से एक है जो कि आम जनता की किस्मत चमकाता है। यही वजह है कि कुछ समय से ही shark tank ने फैंस के दिलों में अलग जगह बना ली है। लोग shark tank को बड़े ही शिद्दत के साथ फॉलो करना पसंद करते हैं। यही वजह है कि जो समय समय पर शार्क टैंक्स किसी न किसी वजह से सुर्खियों में बने रहते हैं। इसी बीच सोनी टीवी के इस रियलिटी शो ने एक बार फिर से लाइमलाइट बटोरना शुरू कर दिया है। कुछ समय पहले ही anupam mittal ने ashneer grover के गुस्से पर कमेंट किया था। सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा एक वीडियो जिसमें anupam mittal ashneer grover का मजाक बनाते दिखाई दिए थे। shark tank के एक एपिसोड में एक पिचर anupam mittal से पूछता है, क्या आपको भी गुस्सा आता है? इसके जवाब में anupam mittal ने कहा, जिसको गुस्सा आता है वो अब चला गया है, सॉरी फॉर द कमेंट। जिसके बाद नमिता थापर, अमन गुप्ता और विनीता सिंह ने हंसना शुरू कर दिया था। अब ashneer grover ने anupam mittal पर पलटवार कर दिया है। एक इवेंट में बात करते हुए ashneer grover ने कहा, mittal साहब की उम्र हो गई है, दूसरा गुस्सा वाला चला गया, ये तो फैक्ट है, गलत तो कुछ भी नहीं बोला mittal साहब ने, उस तरह से चला गया। तुम सब तो ठंडे हो, तभी तो पहले सीजन की टीआरपी देखो और दूसरे सीजन की भी, तीसरे सीजन का तो हाल ही बुरा है, सब पता चल जाएगा। अब मैं mittal साहब को बताना चाहता हूँ कि जो पहले सीजन में चला गया वो गोट था, तुम तीसरे सीजन में आकर भी ऑडिशन ही कर रहे हो शार्क बनने के लिए। ये बयान देकर ashneer grover ने anupam mittal की बोलती ही बंद कर दी है। अब ashneer grover का ये बयान सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। फिलहाल आपका इस पर क्या कहना है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
ऐसी ही और खबरों से हमेशा अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।